फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ इस ड्रेस की कटिंग एंड stitching शेयर करने वाली हूँ और साथ ही में जो हमारा ये प्ले बटन है ये आ चुका है, तो इसकी भी वीडियो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। देखिए, तो वन लाख जो सब्सक्राइबर है वो हमारे पहले ही हो चुके थे, बट प्ले बटन आने में थोड़ी सी जो है वो देरी हो गई है। तो थैंक यू सो मच आप लोगों ने मैं, मेरे चैनल पर वन लाख सब्सक्राइबर करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी कटिंग और stitching मैं आप लोगों को आसान तरीके से समझाने की कोशिश करूंगी। और ये जो वीडियो है वो मुझे मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे Instagram पर, अ, सेंड किया था। ये यूट्यूब की ही वीडियो थी और मुझे फिर से उन्होंने एक्सप्लेन करने के लिए बताया था। ये मैंने बहुत ही कम कपड़े में इसको, अ, तैयार किया हुआ है और मैं बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को ज़रूर कोशिश करूंगी आप लोगों को ज़रूर समझ में आ जाए। तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जो न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो पहले से च-, मेरे सब्सक्राइबर हैं उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलिए इसकी कटिंग और stitching देखते हैं। तो देखिए, इसको बनाने के लिए मैंने ये सिर्फ और सिर्फ हाफ मीटर फैब्रिक लिया है। ये जो सीक्वेंस फैब्रिक है ये मैंने हाफ मीटर लिया है और ये सैटन फैब्रिक मैंने लिया है फाइव मीटर। फाइव मीटर मैंने ये पाँच मीटर मैंने ये सैटन फैब्रिक लिया है। देखिए, और ये वाला जो फैब्रिक है ये नीचे वाला, ये देखिए ये वाला मैंने, अ, सेवन मीटर लिया है। ये थोड़ा सा मेरे पास बच गया था बट, अ, मैं इसको सेवन मीटर ही यूज कर ली हूँ। तो और ये जो सीक्वेंस फैब्रिक है ये वाला, ये मैंने हाफ मीटर लिया है। ये मेरे पास हाफ मीटर में रखा हुआ था तो मैंने इसी को थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाकर थोड़ा सा इसको बना दिया है। ठीक है, तो अब ये वाला जो हिस्सा है इसमें हम कॉलर में यूज करेंगे और ये ऊपर वाला जो हिस्सा है इसमें हम टॉप पार्ट में यूज करेंगे। तो चलिए हम कहाँ कहाँ इसको यूज करेंगे ये मैं आप लोगों को बताऊंगी। ठीक है, अगर आप लोगों के पास भी इस तरह का कोई फैब्रिक है हाफ मीटर में तो आप भी इस तरह से बना सकते हैं। तो देखिए, चलिए अभी इसको साइड में रख देते हैं फिलहाल के लिए। और सबसे पहले जो है हम अपना, अ, अपर पार्ट जो है वो कट कर लेते हैं। अपर पार्ट कट करने के लिए देखिए ये मैंने सैटन फैब्रिक जो है ये वाला ये ले लिया है। अ, सैटन फैब्रिक जो है वो मेरा खड़े में ही निकल जाएगा गाइस। मेरा अपर पार्ट जो है वो देखिए इस तरह से फोल्ड करने से ही निकल जाएगा। तो आप लोगों का नहीं निकलता है तो उसको आड़े में फोल्ड करके भी आप इसको निकाल सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से इसको फोल्ड करके अपनी लेंथ कितनी है उतना मैंने इसमें टू इंच एक्स्ट्रा लिया है गाइस। तो मैं आप लोगों को ये, आ, मेरे ध्यान में था कि मैं ये कॉलर वाला बना रही हूँ तो मैंने वन इंच इसमें एक्स्ट्रा ले लिया था, बट इसमें, इसमें कुछ एक्स्ट्रा नहीं लेना है। तो मैं पहले से आप लोगों को बता रही हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो। मुझे ऐसा मेरे ख्याल में था कि मैं इसमें कॉलर लगाने वाली हूँ तो मुझे एक इंच ऊपर उठाना पड़ेगा, तो उस हिसाब से मैंने इसमें वन इंच जो है वो एक्स्ट्रा लगाकर इसमें मार्जिन लगा दिया था। ये देखिए अभी भी मैं इसमें वन इंच एक्स्ट्रा लगा रही हूँ देखिए, बट मैं इस, इसको कट कर दूंगी बाद में से। मैं पहले से आप लोगों को ये बता रही हूँ क्योंकि मैं इसमें कॉलर लगाने वाली थी तो मेरे दिमाग में यही था कि मुझे ये वन इंच एक्स्ट्रा इसमें लेना है। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर सेवन इंच का एक निशान लगा रही हूँ और यहाँ पर भी लगाऊंगी मैं सेवन इंच पे। ये देखिए, ये देखिए ये आर्म होल के लिए मैं सेवन इंच पे लगा रही हूँ। अब आप लोगों की जितनी भी लेंथ हो, अ, फिफ्टीन इंच की मेरी लेंथ है तो मैंने सिक्सटीन इंच पे लिया है। अब हम यहाँ पर लगा देंगे देखिए चेस्ट का अब यहाँ पर देखिए मैं सेवन इंच का ही लगा रही हूँ। जैसे हम नॉर्मल अपना अपर पार्ट के लिए लगाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमने इसमें लगाना है, ठीक है। तो अब देखिए गाइस ये जो है हमारा चेस्ट जो है वो हमारा उसका फोर्थ पार्ट हम लगाएंगे। मेरा फोर्टी का चेस्ट है, उसको मैंने फोर से डिवाइड करके टेन इंच पे लगा दिया है और बाकी जो वन इंच इसमें बचा हुआ है वो हम इसमें मार्जिन के लिए ले लेंगे। और यहाँ पर भी हम बिल्कुल ऐसे ही करेंगे, आपका वेस्ट डाउन जितना भी हो उसको हम फोर से डिवाइड करेंगे और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव इंच का मार्जिन और वन इंच हम इसमें डाट के लिए ले लेंगे। तो बस इतना ही था और इसको हम पट्टी रखते हुए इस तरह से ये सीधा सीधा निशान लगा देंगे। तो अब देखिए गाइज अब ये जो हमने लगा दिया है, अब यहाँ से मैं गले की चौड़ाई लगा रही हूँ थ्री इंच पे, यानी कि नेक विड्थ मैंने लगाया है थ्री इंच पे। तो अगर आप लोग कॉलर वाला बनाना चाहते हैं तो आप इसमें बिना रेगलन स्लीव के कॉलर वाला बना सकते हैं, बिल्कुल इसी तरह से ये बनता है, बट मैंने लगा दिया है तो अभी। तो अब देखिए रेगलन के लिए आ, हमने यहाँ से मैंने जहाँ पर गले की चौड़ाई लगाई है वहां से मैं हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए इसमें ये इस तरह से शेप दे रही हूँ। जहाँ पे हमने चेस्ट का मार्किंग करे हैं बिल्कुल वहां पर हमने इसमें इसको मिला देना है। और यहाँ पर मैं डाट के लिए लगा रही हूँ फोर इंच पे, ये देखिए। और ये मैं यहाँ से इसकी जो डाट ले रही हूँ वो साढ़े पाँच इंच पे, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव इंच, ये देखिए इस तरह से। और दोनों तरफ जो है मैं हाफ इंच का इसमें निशान लगा दूंगी, यानी कि वन इंच का ये डाट हो गया हमारा। और इसको हम डाट के लिए इस तरह से निशान बना देंगे। कई सारी वीडियोस में मैंने बताया है डाट हम कैसे लगाते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह से हम हर जगह बैक में और फ्रंट में दोनों में लगा लेंगे। तो देखिए मैंने डायरेक्टली इसको इस तरह से कट कर दिया है। तो अगर आप लोग इसको नॉर्मल कॉलर लगाना चाहते हैं तो आप इसको मत कट कीजिएगा, नॉर्मल स्लीव लगाना चाहते हैं तो। तो देखिए ये इसको भी मैं कट कर दूंगी गाइज यहाँ से, ये देखिए ये मैंने कट कर दिया, ओके। तो कंफ्यूज मत होइएगा, मैंने इस मेरे दिमाग में यही था मैं कॉलर लगा रही हूँ तो इसमें वन इंच उठाना है। तो ये देखिए मैंने नेक लगाया है थ्री इंच पे, ये देखिए, और यहाँ से भी हम इसमें थ्री इंच पे ही लगाएंगे। फिर से मैं इसमें शेप दे रही हूँ, ये देखिए इस तरह से। तो ये मैंने इसको इस तरह से शेप दे दिया। ये गले का है हमारा, हम इसमें कॉलर लगाएंगे। और यहाँ से ये रेगलन स्लीव है, थोड़ा सा देखिए मैंने हाफ इंच जितना फैब्रिक इसमें छोड़ दिया है और यहाँ से मैं इसको कट कर दूंगी। बिल्कुल इसी तरह से मैं बैक में भी कट कर लूंगी, कुछ भी मैंने वन इंच एक्स्ट्रा इसमें नहीं बढ़ाया है, ओके। तो ये गला भी मैंने कट कर दिया है। तो ये हमारा फ्रंट कट हो गया। अब इसी को रखते हुए हम अपना जॉर्जेट फैब्रिक जो है वो वो कट कर लेंगे, ठीक है। तो ये देखिए मैंने कट कर दिया है। तो अब ये जो जॉर्जेट फैब्रिक है, जो बैक वाला हमारा वन इंच था वो भी मैंने कट कर दिया है, देखिए। और हमने वन इंच का ये बैक का नेक भी मैंने इसमें रख दिया है, ठीक है। दोनों सेम ही कट किया है, जैसा हमने फ्रंट कट किए थे बिल्कुल वैसा ही कट किया है। तो चलिए अब इसकी जो स्लीव है वो कट करते हैं। रेगलन स्लीव बनाने के लिए देखिए ये यहाँ से मैंने इसको फोल्ड किया, ये देखिए जितना आपका चेस्ट हो उतना ही आप इसमें फोल्ड कीजिएगा। मैंने टेन इंच पे ही फोल्ड किया है।
और हम यहाँ से जो कट किए थे हमने अपर पार्ट, वो वाला हम यहाँ पर रखते हुए इसका निशान ले लेंगे यहाँ से। ये देखिए इस तरह से हमें इसमें निशान को कॉपी करूंगी, बिल्कुल जैसा हमने कट किए हैं रेगलन के लिए बिल्कुल वैसा ही मैं इसमें कॉपी करूंगी। अब यहाँ पर हमारा शोल्डर सेवन इंच का था तो हम शोल्डर लगा देंगे सेवन इंच पे। अब इसी निशान से पकड़ते हुए हम अपनी स्लीव की लेंथ लगा देंगे। जहां पर मैंने सेवन इंच का शोल्डर लगाया है वहां से हमने स्लीव की लेंथ लगाना है। आपको जितनी भी इसमें स्लीव रखनी हो, फुल रखनी हो या हाफ रखनी हो, जितनी भी आपको रखनी हो आप इसमें यहाँ पर रख सकते हैं। और यहाँ से देखिए मैंने इसको कट कर दिया है सीधा सीधा। अब यहाँ तक हमारा जो है वो आर्म होल आ रहा है। और यहाँ से देखिए हम अपनी स्लीव का जो राउंड आता है स्लीव राउंड वो लगा देते हैं और यहाँ से हम इसको आर्म होल की तरफ मिला देंगे। तो ये हो गया अभी। अब देखिए इसको यहाँ से कट कर देते हैं। जिस तरह से हमने निशान लगाए हैं बिल्कुल उसी तरह से हमने इसको कट करना है। अब ये जो स्लीव है ये हमारी कट हो चुकी है। देखिए ये यहाँ से इस तरह से ये जुड़ जाएगी। तो ये हो गया अभी हमारा। अब तो ये स्लीव को हम साइड में रख देते हैं। अब ये जो हमने कट किए हैं अपर पार्ट, इसको हम एक दूसरे के साथ जो है वो जोड़ लेंगे। ये देखिए ये बैक है मेरा, ये देखिए ये बैक पीस है हमारा और ये वाला भी बैक पीस है। अब इसका जो नेक है हाफ इंच, जो एक वन इंच मैंने इसमें नेक रखा है, देखिए इसको भी मैं कट कर देती हूँ। वन इंच का मैंने बैक नेक रखा है इसमें, तो ये मैंने अभी कट कर दिया। तो अभी देखिए ये सैटन फैब्रिक और ये हमारा जॉर्जेट फैब्रिक, ये इस तरह से हमने इसको मिलाकर चारों तरफ से सिल देना है। इसको एक दूसरे को जो है हमने इसमें अटैच कर देना है। ओके, अब ये जो फ्रंट वाला है हमारा, आ, ये देखिए अब ये जो फ्रंट वाला है इसमें हमने अपना जो फैब्रिक है सीक्वेंस फैब्रिक वो वाला भी इसके ऊपर रखते हुए हमने एक दूसरे के साथ एज it is मैं कट करूंगी। जैसा ये मैंने कट की बिल्कुल वैसा ही मैं कट कर लूंगी। तो देखिए इस तरह से, तो ये फ्रंट वाले में मैंने इस तरह से कट करके इसको सिल दिया है, चारों ओर से इसको अटैच कर दिया है। तो अब ये जो शोल्डर है हमारा, ये देखिए ये जो शोल्डर है इसको हमने जोड़ देना है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से हम इसको जोड़ देंगे। अभी हमने जो स्लीव कट किए हैं उसके लिए देखिए अब ये, ये हमने आर्म होल थोड़ा सा जो है फ्रंट का आर्म होल हम हाफ से हाफ इंच से पौना इंच तक अंदर की तरफ इसको हम कट कर देंगे। ये देखिए ये मैंने इस तरह से ये कट कर दिया है। और अभी हमने देखिए गाइस ये जो शोल्डर है ये इसको जोड़ देना है। अभी जो स्लीव हमने कट किए थे ये देखिए ये स्लीव हमारी यहाँ से ये इस तरह से ये जुड़ जाएगी। तो मैं रख कर आप लोगों को बता रही हूँ, आप लोगों को ये समझ में आ जाएगा। ये देखिए ये स्लीव है हमारी, ये देखिए इस तरह से ये हमारी ये जुड़ जाएगी। बट उससे पहले जो है मैं स्लीव में एक पैच लगाऊंगी, तो चलिए इसको हटा देते हैं अभी और हमारी जो स्लीव है उसमें हम पैच लगा देते हैं। जो मैंने हाफ मीटर का फैब्रिक लिया है वो वाला फैब्रिक मैं लूंगी। ये देखिए ये यहाँ से, ये देखिए इतना फैब्रिक मेरे पास बचा हुआ है गाइस। अब ये देखिए ये मैंने इसको कट करके हटा दिया है और इतना हमारा फैब्रिक बचा हुआ है। अब इसी को मैं रखते हुए अपनी स्लीव के लिए वो पैच जो है वो निकाल लूंगी।
थोड़ा सा ही निकालूंगी, ज़्यादा मैं इसमें पैच नहीं रखूंगी। ये देखिए तकरीबन मैंने इसमें आठ इंच से नौ इंच तक मैंने इसको कट करके ले लिया है। बस मैंने अंदाजे से कट किया है, आप लोग चाहो तो इसमें मेजरमेंट लगाकर भी कट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से मैंने इसको कट कर दिया। अभी यहाँ पर मैं इसको इतना जो है वो ले लूंगी अपनी स्लीव के लिए। ये देखिए इस तरह से, और यहाँ से भी मैं इसको कट कर दूंगी। ये दो स्लीव के लिए हमारे इस तरह से ये कट हो चुके हैं। ये सीक्वेंस फैब्रिक जो है वो मैं अपनी स्लीव के ऊपर जो है वो पैच कर दूंगी। तो ये मेरे पास बचा हुआ फैब्रिक था गाइस, मैंने उसी में से आप लोगों के लिए ये सिखा दिया है। ये देखिए इस तरह से ये मैं इस तरह से इसको रखते हुए सिलाई लगा दूंगी। आखिर में जो है मैं इसके ऊपर लेस भी लगाऊंगी, वो भी मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगी, तो आप लोग देखते रहिएगा इसको। आ, ये देखिए ये जो दूसरा वाला है, ये दूसरी हमारी जो स्लीव है उसमें हम इसको लगा देंगे। ये देखिए यहाँ पर लगाते हुए हम इसको सिल देंगे। यहाँ पर हम इसको डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर जो है वो लेस लगा देंगे। तो बस इतना ही था। अब ये लेस जो है, ये स्लीव जो है हमने इसमें ये लगा दिए हैं। अब ये जो हमने बनाए हैं अपर पार्ट, इसका हम शोल्डर जोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ से हम इसका शोल्डर जोड़ देंगे और उसके बाद जो है हमारी ये स्लीव जो है वो यहाँ से हम इसको ज्वाइन करके लगा लेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम शोल्डर जोड़ेंगे, उसके बाद हम अपनी स्लीव को इसके साथ लगा देंगे। तो चलिए मैं लगाकर आप लोगों को इसको बता देती हूँ। ये मैंने इसमें लगा दिया है, ये देखिए यहाँ से मैंने स्लीव जोड़ दिया है और यहाँ से देखिए ये मैंने लगा दिया है। और इसमें जो डार्ट हमने लगाए थे वो भी मैंने इसमें ये देखिए ये लगा दिया है। हर ये कई सारी वीडियोस में मैंने बताया है गाइस आप लोगों को डार्ट हम कैसे लगाते हैं। तो देखिए स्लीव में भी हमने पैच लगा दिया है। तो अब चलिए देखिए गाइस इसका जो घेरा है वो मैं लगा देती हूँ। ये अम्ब्रेला घेरा मैंने कट किया है, पिछली वीडियो में भी मैंने बताया था आप लोगों को अम्ब्रेला घेरा हम कैसे कट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से कट किया है। अगर आप लोगों को मैं इसमें भी बताऊंगी तो बहुत बड़ी वीडियो वीडियो बन जाएगी गाइस, इसलिए मैंने इसको अम्ब्रेला घेरा जो है वो कट करके रखा है। इसमें मैंने सैटन लाइनिंग इसमें डाला है, ये देखिए आगे और पीछे दोनों तरफ मैंने इसमें आ, इस तरह से अम्ब्रेला घेरा को जो है वो कट किया है। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी है तो मैं लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी अम्ब्रेला घेरा की, वो आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ से पीछे से इसमें ये जिप भी अटैच कर दूंगी। तो चलिए इतना मैं रेडी कर देती हूँ, फिर बताती हूँ। देखिए ये नीचे का जो घेरा है ये मैंने लगा दिया है, ये देखिए अम्ब्रेला घेरा मैंने इसमें लगाया है, फिर से मैं बता रही हूँ आप लोगों को। और पीछे भी देखिए मैंने जिप इसमें अटैच कर दिया है, जो हमारी नॉर्मल जिप होती है वो मैंने इसमें अटैच किया है। ये देखिए यहाँ से ये जिप हमारी अटैच हो चुकी है और घेरा भी हमारा लग चुका है। अब देखिए गाइज अभी हमने जो ऊपर लगाना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। ये देखिए ये घेरा है हमारा, बहुत ही अच्छा खासा घेरा हमारा इसमें ये निकल चुका है।
तो अब देखिए गाइस, रेगलन स्लीव का जो पैटर्न है हमारा वो बनाने के लिए हम फैब्रिक को जो है वो इस तरह से ओरेब में फोल्ड करेंगे, ठीक है। ओरेब में ही फोल्ड करना है हमने इसको बनाने के लिए, ये सीधे फैब्रिक में नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये देखिए इस तरह से ओरेब में मैंने फैब्रिक को फोल्ड कर दिया। अब मैं यहाँ से देखिए ये सिक्स इंच मैं यहाँ पर देख रही हूँ क्योंकि मुझे ये सिक्स इंच चाहिए। आप लोग इसको कम ज्यादा भी कर सकते हैं, डोंट वरी, ठीक है। अब मैं यहाँ से इसकी लेंथ लूंगी फिफ्टीन इंच। ये देखिए यहाँ पर मैं फिफ्टीन इंच लगा रही हूँ और मैं यहाँ से लगाऊंगी फोर इंच पे। मैं फोर इंच की चौड़ाई इसकी रख रही हूँ, आप चाहो तो इसमें कम भी कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने देखिए फोर इंच पे लगाया मैंने और यहाँ से मैं लगा रही हूँ टू इंच पे, ठीक है। ध्यान से देखिएगा आप लोग। अब ये जो टू इंच और फोर इंच ऊपर की तरफ मैंने लगाया है इसको हम दोनों को ज्वाइन कर देंगे, ठीक है। अब ये हो गया अभी हमारा, ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको ज्वाइन कर दिया। अब मैं यहाँ पर पिन लगा रही हूँ, ये सैटन फैब्रिक है, थोड़ा सा ये मूव हो रहा है। अब देखिए ये ये जो लाइन है हमारी, इसी में हमने इसमें शेप देना है। ये देखिए जैसे हम आर्म होल के लिए शेप देते हैं बिल्कुल वैसे ही हमने इसमें आर्म होल का जैसा ही शेप इसमें ये देना है। ज्यादा गहराई में मत दीजिएगा, ओके। अब देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो मैं फोर इंच ले रही हूँ, मेरे फैब्रिक के अकॉर्डिंग मैं इसमें चौड़ाई रख रही हूँ। आप चाहो तो इसमें कम चौड़ाई भी रख सकते हैं, टू इंच की भी रख सकते हैं, थ्री इंच की भी रख सकते हैं। जो मेरे पास पैच है उसके अकॉर्डिंग मैं इसकी चौड़ाई इसमें ले रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कितना भी रख सकते हैं इसमें, ठीक है। तो ये मैंने फोर इंच का निशान इस तरह से ले लिया। अब मैं इसको कट कर देती हूँ। ये ओरेब में ही बनेगा, सीधे में नहीं बनेगा गाइस, ओके। ओरेब में बनेगा तो ये अच्छे से अपने जो हैंड्स है उसके ऊपर जो है वो अच्छे से फिट रहेगा, ठीक है। तो अब देखिए ये इस तरह से मैंने कट कर दिया। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर मैं, मैं पिन लगा रही हूँ। ये मूव बहुत ज्यादा हो रहा था, ये सैटन फैब्रिक है तो ये बहुत ज्यादा हिल रहा है। तो अब देखिए ये जो शेप हमने दिए हैं आर्म होल जैसा शेप, ये यहाँ से मैं इसको कट कर दूंगी। जैसे हम वी नेक का शेप देते हैं वो भी समझ सकते हैं आप इसको। तो अब देखिए ये मैं खोलकर आप लोगों को दिखा देती हूँ यहाँ से। ये देखिए ये कुछ इस तरह से नजर आएगा आप लोगों को। और ये जो पैच है ये मैंने कट करके निकाल दिया है। देखिए मैं यहाँ पर सेंटर में इसको एक रखूंगी और ये देखिए यहाँ से मैंने इसको कट करके निकाला है। पहले ही मैंने आप लोगों को बताया था मैं इसी में से कट करके इसमें पैच करूंगी। ये देखिए इस तरह से मैंने, ये नेट फैब्रिक है तो इसमें कोई धागे वगैरह बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे और इसमें सीक्वेंस है तो मैं इसमें stitching भी अच्छे से कर सकती हूँ, कुछ इसमें मुझे परेशानी नहीं आएगी। ये देखिए यहाँ पर मैं इसको लगा दूंगी, ये देखिए इस तरह से। तो मैं इसको इस तरह से पैच वर्क करते हुए इसको मैं सिलाई लगा दूंगी। ये देखिए मैंने लगा दिया है, तीन मैंने इसमें लगा दिया है। अब ये देखिए ये वाली जो लेस मैंने इसमें लिया है ये मैंने टू मीटर लेस लिया था और यहाँ से मैं इसको इस तरह से रखते हुए सिल दूंगी।
बस इतना ही था इसमें। ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें रखते हुए सीधा सीधा सिल देना है। थोड़ा सा इसमें मुझे हल्की हल्की सी जो है वो प्लीट्स देनी पड़ेंगी क्योंकि ओरेब में है तो थोड़ा सा इसमें मुझे लगाने में परेशानी आएगी। तो ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने लगा कर रेडी कर दिया है। ये देखिए थोड़ी सी मैंने हल्की हल्की प्लीट्स इसमें छोड़ दी है तो ये अच्छे से लग गया है। तो अब देखिए ये जो दूसरा वाला एक और मैंने कट किया है, इस तरह के मैंने फोर पीस कट किए थे बिल्कुल वैसे ही जैसा मैंने आप लोगों को बताया। अब इसके ऊपर रखेंगे हम और यहाँ से हम इसको सिलाई लगाकर इसको पलट देंगे। मैंने हाफ इंच का जो है वो मार्जिन इसमें छोड़ा है। अब कॉलर के लिए देखिए ये कुर्ती मैंने ले लिया है। कॉलर के लिए हम इसको इस तरह से मेजरमेंट करेंगे। ये साढ़े आठ इंच मेरा कॉलर आ रहा है। तो एक फैब्रिक ले लेते हैं। मैं फैब्रिक पे आप लोगों को कॉलर बता देती हूँ। देखिए ये फैब्रिक मैंने लिया है, पेपर पे व्हाइट पेपर होता है वो जल्दी से दिखाई नहीं देता है, इसलिए मैंने फैब्रिक पे बताया है आप लोगों को। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देती हूँ और यहाँ से मैं लगा दूंगी फोर इंच का एक निशानी। देखिए कॉलर भी आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं, मैंने इसमें टू इंच का कॉलर रखा है, आप वन इंच का भी इसमें रख सकते हैं। तो देखिए मैंने एक टू इंच पे निशान लगा दिया और यहाँ से भी मैं एक टू इंच पे निशान लगाऊंगी। बीच में जो सेंटर में जो मैंने निशान लगाया है वो टू इंच का लगाया है, ठीक है। अब इस निशान से मैं इसको यहाँ पर मिला दूंगी। आप चाहो तो इसको शेप पट्टी से भी देखिए यहाँ से थ्री इंच पे मैंने लगा दिया, जैसे हमने गले की चौड़ाई रखी थी थ्री इंच पे, यहाँ से हमने इसको शेप दे दिया। अब इसी को हम पकड़ते हुए अपना नेक जो है वो कॉलर जो है वो इसका शेप लगा देंगे। ये देखिए यहाँ से इस तरह से भी आप इसको लगा सकते हैं कॉलर का शेप। ये देखिए ये परफेक्ट है हमारा। ये देखिए टू इंच पे टू इंच पे टू इंच पे मैंने इसको इस तरह से निशान लगाकर इसको इस तरह से ये शेप दे दिया है। तो ये हमारा कॉलर जो है वो हो चुका है। अब हम इसको मेजरमेंट करके देखते हैं कहाँ तक हमारा ये साढ़े आठ इंच आ रहा है, एट पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर हम इसको मार्क कर देंगे। तो बस इतना हमारा ये कॉलर है। अब हम इसको कट कर देते हैं। एज इट इज मैंने कट किया है गाइज। अब हमें इसमें मार्जिन भी लेना है तो मैं इसको इसी को रखते हुए और फैब्रिक पे इसको कट कर लूंगी। ये देखिए यहाँ से मैंने इसको ये कट कर दिया। ये देखिए यहाँ तक हमारा ये कॉलर आ रहा है, तो हम इसको यहाँ से सीधा सीधा कट कर देंगे या फिर आप चाहो तो इसमें कोई शेप भी दे सकते हैं। तो अब देखिए इसी को रखते हुए मैं हाफ इंच का मार्जिन छोड़ दूंगी यहाँ से नीचे से और ऊपर से दोनों तरफ से, क्योंकि मैं टू इंच का ही कॉलर रख रही हूँ इसमें। अगर आप लोग को नहीं रखना है तो आप ये इसी इसको आप इसमें सिल दीजिए। ये सिलने के बाद जो है वो वन इंच का वन पॉइंट फाइव इंच का कॉलर इसमें बन जाएगा। तो अब देखिए वह हाफ इंच का मैंने इसमें मार्जिन छोड़ते हुए एक और फैब्रिक पे रखते हुए कट कर लिया है। तो ये देखिए ये मैंने इस तरह से कट किया है। ये हमारा कॉलर है। ये देखिए ये कॉलर हमारा बन चुका है। अब हम जो हमने सीक्वेंस फैब्रिक, ये देखिए ये नीचे वाला जो बॉर्डर हमने कट किया था इसके ऊपर हम अपना कॉलर रखेंगे और इसी को यहाँ से जिस तरह का हमारा कॉलर है उसी को चारों तरफ से हम इसको आ, कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से।
ये देखिए ये हमारा सीक्वेंस फैब्रिक जो है ये कॉलर के लिए लग गया है। तो अब हम इसको दूसरा वाला फैब्रिक का कवर लेंगे और इसके ऊपर रखते हुए हम इसको कॉलर को बना लेंगे। मैंने पिन से इसको अच्छे से सेट कर दिया है। अब यहाँ से हम इसको सिलकर अपना जो नॉर्मल कॉलर हम बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बनाना है। तो अब देखिए इसको मैंने सिल कर रेडी कर दिया है। ये देखिए यहाँ से ये ओपन है। अब हम इसको सीधा कर देंगे यहाँ से। ये देखिए मैंने इसको सीधा कर दिया है और इसी तरह से मैंने दोनों पीस रेडी कर लिए हैं। ये देखिए यहाँ से ये दोनों पीस हमारे ये इस तरह से ये रेडी हो चुके हैं। तो अब देखिए गाइस जो कॉलर था हमारा वो हम इसके साथ अटैच करेंगे। अब ये चलिए ये रेडी हो चुका है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ये मैंने अच्छे से इसको रेडी कर दिया है आयरन करते हुए। अब देखिए इसको अब हम हटा देते हैं। अब ये जो कॉलर है इसको मैंने सिल दिया है। देखिए यहाँ से मैंने इसको सिल दिया है। अब मैं इसको यहाँ से कट लगा दिया है मैंने थोड़े से और मैं इसको यहाँ से सीधा कर देती हूँ। इसमें मैंने कोई फ्यूजिंग नहीं डाला है गाइस, डबल फैब्रिक करके ही मैंने इसको सिला है। तो अब देखिए गाइस इसको जो है अभी मैंने ये जो हमने कॉलर लगाए बनाए हैं इसको जो है एक सेंटर निकालते हैं यहाँ से। ये देखिए यहाँ पर मैं एक निशान लगा देती हूँ सेंटर का। अब ये जो हमने बनाए हैं रेगलन स्लीव के लिए, ये देखिए ये वाला जो है हमने यहाँ रखना है। ये देखिए यहाँ पर मेरी इसकी जो चौड़ाई है वो थोड़ा सा ज्यादा हो गई थी, आप लोग चाहो तो इसकी चौड़ाई कम कर सकते हैं। जो मेरा पैच है उसके अकॉर्डिंग मैंने इसको रखा था। तो गाइस तो ये मेरी चौड़ाई थोड़ी सी ज्यादा हो गई थी, तो आप लोग प्लीज कम रखिएगा तो ये और भी अच्छा लगेगा। तो अब जो दूसरा वाला है वो हम एंड में रखेंगे। देखिए ये जो हमारा कॉलर का एंडिंग है यहाँ पर हम इसको रखेंगे। अब ये जो दूसरा वाला है ये हम यहाँ पर सेंटर में रखेंगे। ये फ्रंट आएगा हमारा, ये जो मैं लगा रही हूँ अभी ये फ्रंट रहेगा हमारा, और जो दूसरा वाला पार्ट है ये वाला हमारे ये बैक में जाएगा। ठीक है, ये देखिए ये बैक में जाएगा हमारा। तो बस इतना ही था ये कॉलर हमारा। तो अब हम इसको आ, इसके साथ अटैच कर लेंगे। उसके बाद जो है वो हम कुर्ती में इसमें लगा देंगे। ये देखिए ये कुछ इस तरह से हमारे ये शोल्डर पे रहेगा। तो चलिए आप कुर्ती ले लेते हैं। अब जो कुर्ती है हमारी आ, उसको हमने सेंटर लगाना है। देखिए ये जहाँ हमारा फ्रंट का सेंटर है इसको हमने यहाँ से लगाना शुरू कर देना है। ठीक है, तो मैं आप लोगों को लगाकर दिखा रही हूँ, उल्टा सीधा आप लोग अच्छे से देखकर ही इसको आ, सेट कीजिएगा। ये देखिए मैं यहाँ से इसको सीक्वेंस फैब्रिक जो है वो ऊपर की तरफ आना चाहिए, इस बात का ध्यान रखते हुए मैं इसको सिलूंगी यहाँ पर। ये देखिए ये परफेक्ट आ रहा है मेरा बैक में। ठीक है, ये देखिए यहाँ तक मैं इसको पिन लगाते हुए इसको एक सिलाई लगा दूंगी। हाफ इंच का मैं इसमें मार्जिन छोड़ते हुए इसमें सिलाई लगा दूंगी। हाफ इंच पे ही सिलाई लगाऊंगी मैं। ये देखिए थोड़ा सा मैंने इसमें ओपन रखा है गाइस, तभी ये आप लोगों को ये सिलाई में आएगा। ओके, तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये मैं इसको सिल दूंगी और उसके बाद जो है ये जो फैब्रिक है इसको मैं फोल्ड करते हुए पूरे में सिलाई लगा दूंगी। तो चलिए सिल कर दिखा देती हूँ। देखिए सिल दिया है मैंने इसको। अब ये जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसको हम यहाँ से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक सिलाई लगा दूंगी, या फिर आप चाहो तो इसमें तुरपाई कर सकते हैं और भी फिनिशिंग इसमें आ जाएगी अच्छी सी। ये देखिए यहाँ पर इसको मैं सिल दूंगी। इसके बाद जो है ये कॉलर जो है ये हमारा रेडी हो जाएगा।
तो ये रेगलन स्लीव जो है इसके साथ अटैच हो जाएगी। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारा रेडी हो जाएगा। और ये जिप जो है हमारी ये पीछे से पीछे से ये ओपन रहेगा गाइस, बैक ये ओपन है, ओके, फ्रंट से ओपन नहीं है, आपको जिप जिप लगाना ही होगा इसमें, ठीक है। तो अब इसके बाद देखिए ये लगाने के बाद जो है मैं इसको उल्टा करूंगी। अब ये जो स्लीव है हमारी, इसमें हमने अभी लेस लगाना है, ये स्लीव बाकी है अभी हमारी। ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारा कॉलर नजर आएगा, ये देखिए फ्रंट से। अभी जो है हमने इसमें ये जो कुर्ती है इसको अभी हमने साइड की सिलाई लगाना है। उससे पहले जो है ये जो स्लीव है हमारी, इसमें मैं लेस लगाना बता देती हूँ आप लोगों को। जो लेस मैंने ली थी टू मीटर, ये देखिए ये वाली, इसको मैं यहाँ लगा दूंगी, ठीक है। उसके बाद जो है मैं इसको इसकी साइड की सिलाई इस तरह से ये बंद कर दूंगी। तो बस इतना ही था। और उसके बाद जो है घेरा हम इसमें फोल्ड कर लेंगे, बस इतना ही था। ये कुर्ती जो है वो रेडी हो जाएगी। आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी। अगर आप लोगों को नहीं समझ में आई है और क्या समझ में नहीं आया है ये आप लोग मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह से हमारी ये कुर्ती रेडी हो चुकी है। मैंने साइड की सिलाई लगा साइड की सिलाई इसमें लगा दी है और ये मैंने थोड़ा सा जो है इसमें और भी इसमें हैंड वर्क किया है, थोड़ा सा जो मोती और जो हमारी सीक्वेंस होते हैं वो थोड़ा सा मैंने इसमें ये लगा दिया है और ये मैंने लटकन भी लगा दिया है, ठीक है। आप लोग कमेंट में करें, पूछेंगे तो मैं ज़रूर इसका भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, ठीक है। ये मैंने अपने हैंड से ही बनाया है, ठीक है। ये हैंड वर्क किया है मैंने इसमें थोड़ा सा, इसकी वीडियो मैंने शूट नहीं कर पाई गाइस, अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो ज़रूर मैं बताऊंगी। तो ये देखिए यहाँ से ये हमारा बैक रहेगा इस तरह से, और ये हमारा फ्रंट है और ये हमारी स्लीव है। ये स्लीव के ऊपर जो है हमारे इस तरह से रहेगा, ये हमारा घेरा है इस तरह का। तो गाइज ये वीडियो जो है हमारी कंप्लीट हो चुकी है और वीडियो कैसी लगी आप लोगों को ज़रूर कमेंट में बताइए, और आप लोगों को क्या समझ में नहीं आया है और क्या कंफ्यूजन है ये मुझे कमेंट करके पूछिए, डेफिनेटली मैं आप लोगों को आंसर करूंगी। तो गाइस कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा और लाइक कीजिएगा मेरी वीडियोस को और फॉलो कीजिए मुझे Instagram पर और फेसबुक पर भी। सभी की लिंक मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और दुआओं में मुझे याद रखिए। बाय, अल्लाह हाफिज़।